हेलो दोस्तों, हमारे चैनल स्टडी रूप में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ राज्य के उत्तरी क्षेत्र और दक्षिणी क्षेत्र में आने वाली सभी नदी अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम छत्तीसगढ़ राज्य के दक्षिणी क्षेत्र में आने वाले अपवाह तंत्र के बारे में पढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ के दक्षिणी क्षेत्र में आने वाली सभी नदी गोदावरी अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। यह हमारे राज्य के दक्षिणी भाग में स्थित है। गोदावरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र के नासिक से हुआ है, जो हमारे राज्य के दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में सीमा बनाती हुई यह नदी प्रवाहित होती है। अगर हम इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत आने वाली प्रमुख नदियों की बात करें तो वह नदी है इंद्रावती नदी, सबरी, कोटरी नदी, संकिनी नदी, डंकिनी नदी, नारंगी नदी। ये सभी नदी इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। अगर हमारे राज्य के कुल अपवाह तंत्र में इस अपवाह तंत्र की बात करें तो वह अट्ठाईस दशमलव छः चार प्रतिशत, अर्थात अट्ठाईस दशमलव छः चार प्रतिशत के साथ यह हमारे राज्य का दूसरा सबसे बड़ा अपवाह तंत्र है। अगर हम अपने राज्य के सबसे बड़े महानदी अपवाह तंत्र, जो लगभग छप्पन दशमलव एक पाँच प्रतिशत है, अर्थात हमारे राज्य का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र महानदी अपवाह तंत्र है, उसके पश्चात आता है गोदावरी अपवाह तंत्र। नदी का प्रवाह उसी दिशा में होता है जिस दिशा में ढाल होती है, अर्थात हमारे राज्य के दंडकारण्य के पठार का ढाल दक्षिण दिशा में है, इसी कारण दक्षिण दिशा में प्रवाहित होने वाली सभी नदी दक्षिण दिशा की ओर प्रवाहित होती है। परीक्षा की दृष्टि से इन सभी तथ्यों को याद रखना कि हमारे राज्य की दूसरी सबसे बड़ी अपवाह तंत्र गोदावरी अपवाह तंत्र है, जो कि लगभग अट्ठाईस दशमलव छः चार प्रतिशत है। तो चलिए इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत आने वाली सभी नदियों के बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले हम इंद्रावती के बारे में पढ़ते हैं। इंद्रावती नदी जो कि बस्तर क्षेत्र में प्रवाहित होने वाली एक सबसे प्रमुख नदी है। इस नदी का उद्गम की बात करें तो इस नदी का उद्गम मुंगेर पर्वत, कालाहांडी जिला उड़ीसा से हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह उड़ीसा जिले से उद्गम होने के पश्चात हमारे राज्य के बस्तर, दंतेवाड़ा और बीजापुर जिले से प्रवाहित होते हुए पश्चिम दिशा में गोदावरी नदी से मिल जाती है। यह गोदावरी की एक प्रमुख सहायक नदी है। इस नदी को प्राचीन समय में मंदाकिनी नदी कहा जाता था। यह नदी इन तीनों जिलों से प्रवाहित होते हुए भद्रकाली नामक स्थान पर गोदावरी नदी से मिल जाती है। इस नदी पर स्थित जलप्रपात की बात करें तो बस्तर जिले में इस नदी पर चित्रकूट जलप्रपात स्थित है, जो हमारे राज्य के साथ साथ हमारे देश का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। सबसे चौड़ा जलप्रपात होने के कारण इसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है। अगर हम इसकी चौड़ाई की बात करें तो यह लगभग 300 फीट चौड़ा है और इसी कारण इसे भारत का नियाग्रा कहा जाता है। यह हमारे देश का सबसे चौड़ा जलप्रपात है। साथ ही इसे भी याद रखना है कि चित्रकूट जलप्रपात इंद्रावती नदी पर स्थित है और यह बस्तर जिले में स्थित है। अगली नदी है कोटरी नदी।
कोटरी नदी को प्राचीन समय में परलकोट कहा जाता था। यह नदी राजनांदगांव जिले में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है। इस नदी का उद्गम मोहिला तहसील राजनांदगांव से हुआ है। परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जाता है कि कोटरी नदी बेसिन किस क्षेत्र में स्थित है, तो यह हमारे राज्य के राजनांदगांव जिले क्षेत्र में स्थित है। और साथ ही अगर हमें दिशा पूछा जाए तो हमारे राज्य के दक्षिण और पश्चिम दिशा में स्थित है। कोटरी नदी इंद्रावती नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। परीक्षा में यह पूछा जाता है कि इंद्रावती नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो कोटरी नदी इंद्रावती नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। यह नदी राजनांदगांव जिले से निकलकर नारायणपुर और बीजापुर होते हुए बीजापुर में ही इंद्रावती नदी से मिल जाती है। अगली नदी है नारंगी नदी। नारंगी नदी कोंडागांव जिले में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है और इस नदी का उद्गम माकड़ी कोंडागांव से हुआ है। परीक्षा में इससे यही प्रश्न पूछा जाता है कि नारंगी नदी किस जिले में प्रवाहित होती है, तो वह होती है कोंडागांव जिले में। अगली नदी है डंकिनी नदी। डंकिनी नदी दंतेवाड़ा जिले में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है और इस नदी का उद्गम डांगरी क्षेत्र से हुआ है। और डंकिनी नदी की सहायक नदी है संखिनी नदी। इन दोनों नदियों के जो आपस में संगम स्थल है वहाँ पर दंतेश्वरी मंदिर स्थित है। संखिनी नदी के उद्गम की बात करें तो वह नंदीराज चोटी, बैलाडीला पहाड़ी, दंतेवाड़ा से हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि संखिनी नदी का उद्गम नंदीराज चोटी बैलाडीला से हुआ है। बैलाडीला दंतेवाड़ा जिले में स्थित एक प्रमुख लौह अयस्क क्षेत्र है और बैलाडीला की सबसे ऊंची चोटी है नंदीराज चोटी, जहां से संखिनी नदी का उद्गम हुआ है। और यह संखिनी नदी डंकिनी नदी की सहायक नदी है और ये दोनों नदियां जहां पर आपस में मिलती है वहां पर दंतेश्वरी मंदिर स्थित है। ये दोनों नदियां हमारे राज्य की सबसे प्रदूषित नदियों में से एक है। अगली नदी है सबरी नदी। सबरी नदी का उद्गम कोरापुट क्षेत्र उड़ीसा से हुआ है और यह उड़ीसा से निकलकर हमारे राज्य के बस्तर, उसके बाद सुकमा जिले से होते हुए आंध्र प्रदेश के कुनावरम नामक स्थान पर यह गोदावरी नदी से मिल जाती है। इस नदी की विशेषता की बात करें तो इस नदी के बालू में सोने के कण पाए जाते हैं। एक अन्य विशेषता है कि हमारे राज्य की एकमात्र ऐसी नदी है जहां पर जल परिवहन की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ पर सुकमा जिले का कोंटा क्षेत्र है, वहाँ से लेकर आंध्र प्रदेश के कुनावरम तक लगभग 36 किलोमीटर क्षेत्र में जल परिवहन की सुविधा उपलब्ध है। तो यह हमारे राज्य की एकमात्र नदी है जिसमें जल परिवहन की सुविधा उपलब्ध है। प्राचीन समय में इस नदी को कोलाब नदी कहा जाता था। अगली नदी है बाघ नदी। बाघ नदी का उद्गम आप देख सकते हैं। इस नदी का उद्गम फुलझारी पहाड़ी राजनांदगांव से हुआ है। यहाँ पर स्थित है महाराष्ट्र और यहाँ पर स्थित है छत्तीसगढ़। तो इन दोनों के मध्य सीमा निर्धारण का कार्य इस नदी के माध्यम से होता है। बाघ नदी राजनांदगांव जिले में स्थित है, तो इससे हम बता सकते हैं कि राजनांदगांव जिला महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ राज्य के मध्य में स्थित है, तो ये उन दोनों के मध्य सीमा निर्धारण करता है। इसके बाद अगला अपवाह तंत्र है, वह है सोन गंगा नदी अपवाह तंत्र।
सोन नदी गंगा की एक प्रमुख सहायक नदी है। सोन नदी का उद्गम अमरकंटक की पहाड़ी से हुआ है। यह हमारे राज्य के उत्तरी क्षेत्र में बाहरी सीमा बनाते हुए प्रवाहित होती है। तो हमारे राज्य के उत्तर की जितनी भी नदियाँ हैं वे सभी इस नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। अगर हम कुल अपवाह तंत्र में इस नदी की जल धारण क्षमता की बात करें तो वह है तेरह दशमलव छः सात प्रतिशत, अर्थात यह हमारे राज्य की तीसरी सबसे बड़ी अपवाह तंत्र है और हमारे राज्य के उत्तरी भाग में स्थित है और उत्तरी भाग में आने वाली जितनी भी नदियां हैं वे सभी इसी अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। सोन नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत पहली नदी है बनास नदी, उसके बाद है गोपद नदी और नेउर नदी। ये तीनों नदियां कोरिया जिले में स्थित हैं और यह सोन नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। अगर हम बनास नदी के उद्गम की बात करें तो बनास नदी का उद्गम मांसटोली की पहाड़ी भरतपुर तहसील कोरिया से हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है कोरिया जिला और यहीं से बनास नदी का उद्गम हुआ है। उसके बाद जो अगली नदी है वह है गोपद नदी, जिसका उद्गम सोनहट के पहाड़ कोरिया से हुआ है। और उसके बाद कोरिया से ही निकलने वाली एक अन्य नदी है नेउर नदी। यह नदी मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के मध्य सीमा बनाती है। हमने अभी देखा कि जो बाघ नदी है वह राजनांदगांव जिले से निकलती है और वह महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ के मध्य सीमा बनाती है। वैसे ही जो नेउर नदी है यहाँ पर स्थित है मध्य प्रदेश और यहाँ पर स्थित है छत्तीसगढ़। तो इन दोनों के मध्य सीमा निर्धारण का कार्य नेउर नदी के माध्यम से होता है। तो नेउर नदी उत्तर में स्थित है और यह मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के मध्य सीमा बनाती है। अगली नदी है रिहंद नदी। ये आप देख सकते हैं रिहंद नदी, जिसका उद्गम छुरी मतरिंगा की पहाड़ी अंबिकापुर तहसील से हुआ है। सरगुजा जिले में स्थित है अंबिकापुर तहसील, वहां से रिहंद नदी का उद्गम हुआ है। रिहंद नदी सरगुजा जिले में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है। इस कारण रिहंद नदी को सरगुजा की जीवन रेखा कहा जाता है। यह नदी सबसे पहले सरगुजा से निकलती है, उसके पश्चात यह सूरजपुर और बलरामपुर होते हुए उत्तर प्रदेश में सोन नदी से मिल जाती है। रिहंद नदी की विशेषता की बात करें तो रिहंद नदी पर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में रिहंद बांध स्थित है और इस बांध के माध्यम से एक जलाशय का निर्माण होता है। उस जलाशय को कहा जाता है गोविंद वल्लभ पंत जलाशय, जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित है। परीक्षा की दृष्टि से इन सभी को याद रखना है कि रिहंद नदी पर उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में रिहंद बांध स्थित है और वहाँ पर जो जलाशय का निर्माण होता है उसे गोविंद वल्लभ पंत जलाशय कहा जाता है। अगर हम रिहंद नदी के सहायक नदियों की बात करें तो रिहंद नदी की सहायक नदी है घुनघुट्टा, मोरनी, महान, सूर्या। ये सभी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं। अगर हमें परीक्षा में इस प्रकार पूछा जाता है कि घुनघुट्टा, मोरनी, महान और सूर्या किसकी सहायक नदी है तो वह है रिहंद नदी की सहायक नदी। रिहंद नदी सरगुजा क्षेत्र में प्रवाहित होती है, इस कारण इसे सरगुजा की जीवन रेखा कहा जाता है। इस नदी का उद्गम छुरी मतरिंगा पहाड़ी से हुआ है। कोरबा और सरगुजा के बॉर्डर पर स्थित है छुरी मतरिंगा की पहाड़ी, जहां से रिहंद नदी का उद्गम हुआ है। अगली नदी है कन्हार नदी।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कन्हार नदी का उद्गम जशपुर जिले से हुआ है और अगर चोटी की बात करें तो वह है बखोना चोटी। तो कन्हार नदी का उद्गम बखोना चोटी जशपुर से हुआ है और जशपुर से प्रवाहित होते हुए यह बलरामपुर जिले में प्रवेश करती है। बलरामपुर जिले के पश्चात यह सोन नदी में मिल जाती है। अगर हम कन्हार नदी के सहायक नदियों की बात करें तो कन्हार नदी की सहायक नदी है पेजन, सिंदूर, गलफूला और चनान। तो इन सभी सहायक नदियों को याद रखना है, ये सभी कन्हार की सहायक नदी है। कन्हार नदी हमारे राज्य के उत्तर और पूर्वी दिशा में स्थित है, अर्थात यह छत्तीसगढ़ और झारखंड की मध्य सीमा का निर्धारण करती है। अगर हम कन्हार नदी पर स्थित जलप्रपात की बात करें तो कन्हार नदी पर कोठली जलप्रपात स्थित है। वहीं कन्हार की सहायक नदी चनान नदी पर पवई जलप्रपात स्थित है। तो परीक्षा की दृष्टि से हमें याद रखना है कि कन्हार नदी पर कोठली जलप्रपात स्थित है, वहीं कन्हार की सहायक नदी चनान नदी पर पवई जलप्रपात स्थित है। यह नदी बलरामपुर जिले से प्रवाहित होती है। तो बलरामपुर जिले में एक डीपीडीह नामक पुरातात्विक स्थल है, वह इस नदी के तट पर स्थित है। अगला अपवाह तंत्र है वह है ब्राम्हणी नदी अपवाह तंत्र, जो कि उड़ीसा जिले में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है। इस नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत हमारे राज्य की शंख नदी आती है। अगर हम जल प्रवाह क्षेत्र की बात करें तो हमारे राज्य के कुल अपवाह तंत्र का लगभग एक दशमलव जीरो तीन प्रतिशत अपवाह तंत्र इसके अंतर्गत आती है। अगली नदी अपवाह तंत्र है नर्मदा नदी अपवाह तंत्र। यह हमारे राज्य की सबसे छोटी अपवाह तंत्र है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश में प्रवाहित होने वाली एक प्रमुख नदी है, जिसका उद्गम अमरकंटक से हुआ है। अर्थात आप देख सकते हैं यह है नर्मदा नदी, जो हमारे राज्य के लगभग उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में स्थित है और यह हमारे राज्य की सबसे छोटी अपवाह तंत्र है। इस नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत हमारे राज्य के कवर्धा जिले की दो नदी बंजर और तांडा नदी आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कवर्धा जिला, यहाँ की दो नदी बंजर और तांडा नदी नर्मदा नदी अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। अगर हम इसके प्रतिशत की बात करें तो हमारे राज्य के कुल अपवाह तंत्र के लगभग जीरो दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत जल प्रवाह इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत आती है। तो परीक्षा की दृष्टि से इसे याद रखना है कि यह हमारे राज्य का सबसे छोटा अपवाह तंत्र है और इसका जो प्रतिशत है वह है जीरो दशमलव पाँच पाँच प्रतिशत। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में हम महानदी अपवाह तंत्र और उसके अंतर्गत जितने भी सहायक नदी हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और आगे भी ऐसे ही और वीडियो पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल का नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा डाली गई सारी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले। धन्यवाद।